Students, today we will discuss chapter number 5 of class 7th science, whose title is Acids, Bases and Salts. बच्चो, आप सभी ने अपनी डेली लाइफ में कुछ खटी, कुछ कड़वी और कुछ नमकीन चीजें जरूर खाई होंगी. जब हम lemon juice पीते हैं, तो हमें उसका टेस्ट खटा मैसूस होता है. इसी तरहें, आप लोगोंने अपने गर में दही भी जरूर खाई होगी, तो जो दही का टेस्ट है, वो भी हमें खटा मैसूस होता है. और आपने आवला से बनी हुई चीजे भी खाई होंगी, आवला का टेस्ट भी खटा होता है. लेकिन हम घर में सबजी के अंदर जो सॉल्ट यूज करते हैं, जो नमक यूज करते हैं, उसका टेस्ट खटा नहीं होता, बलकि उसका टेस्ट नमकीन होता है. तो ये जो चीजे हैं, जिनका हमें अलग-लग टेस्ट मैसूस होता है, ऐसा क्यूं होता है? तो आईए बच्चो, अब हम स्टडी करते हैं. ऐसा इसलिए होता है, क्योंकि हर खाने पीने की चीज में कुछ ऐसे पार्टिकल्स मिक्स रहते हैं, जो इन टेस्ट को पैदा करते हैं. आज हम इन ही पार्टिकल्स की स्टडी करेंगे, तो आईए, सबसे पहले मैं आपको एसीड के बारे में बताता हूँ. देखिए, जिन पार्टिकल्स का टेस्ट खटा होता है, उन्हें हम एसीडिक सबस्टेंस बोलते हैं. तो एसीड की डेफिनेशन हम क्या लिखेंग और ऐसी चीजे जो हमें खटी मैसूस होती हैं, उन्हें हम एसीडिक सबस्टेंस बोलेंगे. जितने भी खाने पीने की चीज हैं, जिनका टेस्ट भी खटा होता है, उन सब के अंदर एसीड होता है और इसीलिए उनको एसीडिक सबस्टेंस बोला जाता है. तो देखिए, द औरेंज जूस है आउला है यह सभी खटे हैं इसलिए हम इनको एसीडिक सबस्टेंस बोलते हैं बच्चो आप लोगोंने कुछ कड़वी चीज़े भी जरूर खाई होंगी अब हम कड़वी चीज़ों के बारे में डिसकस करते हैं यह देखिए आपने करेले की जो चीज़े है करेला जो है वो जरूर खाया होगा करेले का टेस्ट जब आप देखेंगे तो वो आपको कड़वा मिलेगा इसी तरह बेकिंग सोड़ा भी आप लोगोंने जरूर यूज किया होगा बेकिंग सोड़े का टेस्ट भी आपको कड़वा मैसूस होता है तो देखिए जिन पार् which are bitter in taste and feel sopy on touching are called bases, मतलब ऐसी चीजें, ऐसे particles, जिनका taste कड़वा हो, और उनको अगर हम touch करके देखेंगे, तो वो हमें साबुन जैसे मैसूस होते हैं, तो ऐसे particles को हम बोलते हैं, base, तो base की definition आपको यहां दे गई है, कि those substances, those particles, which are bitter in taste, and feel sopy, मतलब साबुन की तरह जो हमें मैसूस होते हो, और जिनका taste कड़वा लगता हो, हम ऐसे particles को base बोलते हैं, यह जो मैंने अभी अभी आपको examples दिये हैं, यह सभी base के example हैं, जैसे कि baking soda है, और करेला है, इसके अलावा साबुन भी है, साबुन को भी आप थोड़ा सा test करके देखेंगे, तो साबुन का test भी आपको कड़वा मिलेगा, क्यों? क्योंकि साबुन के अंदर भी base होता है, तो इस तरह से आपने इस वीडियो के अंदर acid और base, दुनों के बारे में जान लिया है, कि acid क्या होता है, और base क्या होता है, students, खाने पीने की चीजों का test हमें अपनी tongue की मदद से पता चल जाता है, लेकिन देखिए, हर चीज को हम अपने mouth के अंदर डाल के test नहीं कर सकते, क्योंकि बहुत सी चीज़े ऐसी होती है, जो toxic होती है, जहरिली होती है, तो उनको हम अपने मुँ में डाल के अपनी tongue की help से उनके test का पता नहीं कर सकते, क्योंकि अगर toxic चीजों को हम अपने मुँ में डालेंगे, तो मुँ में डालने से हमारी death भी हो सकती है, toxic material के test का भी पता कर सकें और ये पता लगा सकें कि वो acidic हैं या basic हैं, तो देखिए, ऐसे substance जिनकी help से acid और base का पता लगाया जाता है, जिनसे acid और base की पहचान की जाती है, हम उन चीजों को बोलते हैं, indicator, अब आपको indicator की definition बताते हैं कि indicator क्या होता है, तो आप यहां देखिए, special type of substances that are used to test whether a substance is acidic और basic और known as indicators, मतलब, ऐसे substance जिनकी help से acid और base की पहचान की जा सकती है, जिनसे पता लगाया जा सकता है कि acid है या base है, तो ऐसे substances को हम बोलते हैं, indicator, मैं आपको indicator फिर से बता दूँ, देखिए, indicator ऐसे substances का नाम है, जिनसे हम acid और base की पहचान करते हैं, उनी को indicator बोलते हैं, और indicator जो हैं बहुत सारे होते हैं, natural भी हैं, और synthetic भी हैं, लेकिन आज हम natural indicator की ही बात करेंगे, तो natural indicator कौन से हैं, कौन सी चीज़े हैं जिनसे हम acid और base का पता लगा सकते हैं, तो देखिए, यहाँ पर तीन example आपको दिये गए हैं, litmus, turmeric और china rose, litmus की help से हम acid और base की पहचान कर सकते हैं, turmeric की help से, turmeric मतलब healthy, healthy से भी हम पहचान कर सकते हैं, और china rose, यह तीनो natural indicator हैं, इनके बारे में detail से अगली वीडियो में पढ़ेंगे, आज की इस वीडियो में केवल acid और base के बारे में बताया गया है, अब मैं आपको कुछ, बहुत ही commonly जो अमारी life में use होते हैं, ऐसे acid के नाम बताता हूँ, यह देखिए एक table दी गई है आपको, कौन सा acid कौन सी चीज में पाया जाता है, यह आपको यहां दिखाया गया है, यह देखिए vinegar, vinegar जो हम use करते हैं, खाने पीने में, तो उस vinegar के अंदर कौन सा acid होता है, acetic acid, इसके अलावा iron sting, मतलों जो cheetah होता है, cheetah जब काटती है तो उसके डंक के अंदर कौन सा acid होता है, formic acid, इसी तरह जो fruits हैं, जैसे की orange है, lemon है, उनमें कौन सा acid होता है, citric acid, curd, curd में कौन सा acid होता है, lactic acid, spinach, retrospect में कौन सा acid होता है, oxaleside, इसी तरह आवला में, और जो खटे फल होते हैं उनमें कौन सा acid होता है ascorbic acid तो ये जो table आपको दिखाई दे रही है ये आपकी book में है NCRT की book में दी हुई है वहाँ से भी आप इन acids के नाम learn कर सकते हैं कि कौन सी खाने पीने की चीज में कौन सा acid होता है ये आप यहाँ से पता लगा सकते है तो students आज की इस वीडियो में बस इतना ही अगले वीडियो में हम आपको indicator के बारे में बताएंगे चलिए ठीक है, okay बाई